आज हम एक नया border pattern लेके आये हैं आप लोग इसे जैन्स लेडी बच्चों के किसी भी प्रोजक्ट में डाल सकते हैं border के रूप में भी डाल सकते हैं और पूरे प्रोजक्ट में भी इसे डाल सकते हैं हमने किस तरीके से बनाया इसकी वीडियो शुरू करेंगे चार फोल्ड उन में हमने फंदे डाल लिये हैं एक सिलाई हम एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा एक सीधा धागे को आगे पीछे करते रहेंगे पूरी सिलाई बिल लेते हैं लाश्टी के फंदे को सीधा बिन लएगे अब ये उल्टी सिलाई यहां से हम डिजाइन को शुरू करेंगे उल्टी सिलाई पहला फंदा बिना बिने हुए निकाल ले यह सीधा फंदा है इसे सीधा बिन लेंगे धागा पीछे करेंगे सीधा बिन लेंगे अब ये उल्टा फंदा धागा आगे करेंगे इसको एक बार दो बार गोल घुमा लगे फिर धागा पीछे फिर सीधा फिर धागा आगे फिर इसे उसी तरीके से करेंगे एक बार दो बार इस तरीके से धागा पीछे सीधा धागा आगे उल्टा उल्टे फंदे में दो बार और उल्टी सिलाई में कर रहे हैं पूरी सिलाई बिनेंगे जो सीधा फंदा है उसे सीधा बिन रहे हैं उल्टे में दो बार घुमा रहे हैं डिजाइन की पहली शिलाई हमने बीन ली अब ये दूसरी शिलाई पहला फंदा बिना बिने हुए निकाल लोगे अब यहां से हमने उल्टा लिया था दो बार गुमाया था अब यह सीधी साइट हमें इस तरीके से करना है यह पहला राउंड यह दूसरा राउंड यहां पहलेंगे दूसरे राउंड इस तरीके से फिर यह फंदे को डबल ले रखा है तो यह लंबा है इस तरीके से अंदर से ले लेना है धागा आगे करेंगे अब यहां से जो हमने सीधा बिना था यहां से उल्टा आएगा यह उल्टे फंदे को उल्टा बिन लेना है सीधे फंदे को इस तरीके से पहला और यह दूसरा इस तरीके से यह फंदे को लेना है क्योंकि यह धीला है हमने दो वार घुमाया है इसको इस तरीके से यहां से अंदर से यहां से निकाल लेना है फिर धागा आगे करेंगे, फिर ओल्टा फंदा भी लेगे, फिर धागा पीछे, फिर यहीं से पहला दूसरा, यह ले लिया, इसको इस तरीके से, ध्यान से देखीगा, यह, त्यूंकि हमने दो बार घुमाया था, यहां से अंधर से निकाल रही है, उल्टा वाला फंदा उल्टा भी लेगे, सीधे वाले फंदे को, पहला दूसरा, दूसरे के निचे यहां पर लेंगे, यह ले लिया, यह, यह लेके यहां से अंधर से निकाल, इस तरीके से, दूसरी सिलाई है, पूरी हो गए, यह सीधी साइट है, और यह, उल्टी साइट, दोनों साइट डिजाइन आए गए, अब डिजाइन की तीसरी सिलाई सुरू हो रही है, तीसरी सिलाई से उसी तरीके से करेंगे, जो फर्स्ट सिलाई में हमने डिजाइन डाला, पहला फंदा निकाल लिया, धागा पीछे, यह सीधा फंदा है, से सीधा बिन लंगे, धागा आगे, यह उल्टी साइट है, इसम उसी तरीके से, दो बार, हमने बिनाई की जो पहली सिलाई यहाँ पर हमने शुरू की थी, वही यह तीसरी सिलाई में रिपीट हो, उल्टी साइड, सीधा फंदा सीधा बिल लेना है, उल्टे फंदे में दो बार लेना है, दागा पीछे, सीधा, दागा आगे, उल्टी साइड, दो बार, अब यह चोथी सिलाई, फोर दो, पहला फंदा बिना बिने हुए निकाल, यह उल्टा है, अब यहाँ पर, अभी हमने पहली सिलाई में यहाँ से लिया था, जब हमने बिनाई की सेकिंड रो भी नहीं थी, तो हमने इस तरीके से धागा पीछे करके, फर्ष्ट छोड़के, सेकिंड में यहाँ से इस तरीके से यह फंदी को लिया था, अब फोर्थ सिलाई में इस तरीके से करना है, फर्ष्ट रो छोड़के, सेकिंड, यहाँ से नहीं, यहाँ से लेना है, यह देखिएगा, फर्ष्ट यह है, सेकिंड यह है, यहाँ से हमने डाला, यह ले लिया, फिर यहाँ इसे अंदर से निकाल ले, इस तरीके से, यह उंटा फंदा है उल्टा दहगा पीछे ध्यान से देखिएगा 2nd row में हमने यहां से लिया था अब 4th row में हम यहां से ले रहे हैं फ़स्ट छोड़के 2nd से ही लेना है लेना यहां से तरीके से यह निकाला क्योंकि यह लंबा है हमने उल्टी साइड इसे डबल लिया था फंदा डीला है उल्टा फंदा उल्टा ही बिनना है फिर से बता देते हैं एक बार एक छोड़ के सेकिन में यहां से नहीं यहां से फोर्थ रो में यहां से और सेकिन रो में यहां से अभी फोर्थ रो है यहां से लेना है यहां से लेंगे फिर हम इसे इस तरीके से भी कर सकते हो इस तरीके से भी कर सकते हो यह ले लिया यह फंदी को इसमें डाला इस तरी के फिर धागा आगे उल्टा फंदा उल्टा बिन देया धागा पीछे सीधा सेकिंड रो से यहां से फिर यहां फिर इसको छोड़ दिया यह धीला है क्योंकि डबल लिया है फिर इसको यहां से अंदर ले दिया फिर उल्टा प्लास्ट का फंदा सीधा बिन देया है इस तरी के का हमारा डिया अब यह फोर्थ सिलाई जो हमने बिने हैं इन्ही को फिर से रिपीट करना है जो पहले हमने पहली लाइन एक उल्टा एक सीधा कर बिना था वो डियाइन नहीं है सिर्प हमने एक सिलाई बिनी थी वो डियाइन जो शुरू हुआ हमारा जो सेकिंड सिलाई हमने बिनी थी वहां से शुरू हुआ यह चार सिलाई हमने फिर रिपी इस तरीके का हमारा ये border बनता आएगा एक बार इधर को, एक बार इधर को, एक बार इधर को, एक बार इधर को अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें नए नए डिजाइनों के लिए मेरे चैनल को सस्क्राइब करें